Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi official zone. This is Riddhi. और दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों का assessment for learning में एक न्यूमेरिकल का पार्ट आता है जो कि आपका है Spearman rank difference method का। तो आज मैं आप लोगों के इसके कुछ दो एग्जाम्पल आप लोगों के सामने यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगी किस तरीके से आपके एग्जाम में अगर स्पीयरमैन का क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जैसे कोई भी लेटेस्ट वीडियो आओ चैनल पे अपलोड हो उसका आप लोगों को तो तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि आप लोग बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल पे क्लिक जरूर कीजिएगा दोस्तों, जिससे कि लेटेस्ट का वीडियो जो आप लोगों के नोटिफिकेशन नहीं आता इसकी प्रॉब्लम आप लोगों की सॉल्व हो जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन विद ऑल पे प्रेस करना जरूर है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं कि आखिरकार Spearman rank difference method का जब न्यूमेरिकल्स आता है आप लोगों को तो आप लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आप लोग फॉर्मूला क्या क्या है, इसकी pdf आप लोगों को Telegram channel पे मिल जाएगी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप लोगों को दे दूंगी। अदरवाइज आप लोग Riddhi official zone search कर लीजिएगा और आप लोग वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों Spearman rank difference method जो आप लोगों का सवाल आता है तो आप लोगों से वेरी शॉर्ट में ये पूछा भी जा सकता है, इसलिए नॉर्मली मैंने यहाँ पे लिख दिया कि ये जो मेथड आप लोगों का आया हुआ है वो आपके चार्ल्स स्पीयरमैन के द्वारा था, जब जाके इसका Spearman rank difference method आया था। तो आप लोग मेथड का नाम याद कर लेना किसके द्वारा आया था। उसके बाद अब मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपका फॉर्मूला जो आप लोगों को याद रखना है कि अगर वेरी शॉर्ट में नॉर्मली पूछ भी लिया जाता है तो किस तरीके से आपको बताना है। तो आप लोगों का यहाँ पे ये फॉर्मूला आ जाता है किसका, Spearman rank difference method का, याद रखिएगा। चलिए इसका आप लोग यहाँ पे शो कर लेते हैं किस तरीके से आपको बताया गया है कि यहाँ पे जो आपका पी दिया गया है वो आपका आएगा कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन को शो करेगा। उसके बाद आपका सिग्मा आपका टोटल हो जाएगा, डी का स्क्वायर हो जाता है वो आपका होगा स्क्वायर ऑफ रैंक डिफरेंस, यानी कि जो आप लोग रैंक दो कोई भी अलग अलग रैंक दी गई होगी उनका जो आपस में डिफरेंस, डिफरेंस किया होगा उसका स्क्वायर है, वो भी हम न्यूमेरिकल्स के जरिए हम लोग देख लेंगे। उसके बाद एन होता है आपका नंबर, यानी कि टोटल नंबर फ्रिक्वेंसी भी कह सकते हैं या टोटल नंबर ऑफ रैंक, जितने कितने लोगों का मेंबर का दे रखा है उनका टोटल नंबर आपका कितना है वो आपका हो जाता है एन, राइट। तो चलिए एग्जांपल देख लेते हैं जिस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंने कोशिश करी है कि इस, इसमें इजी वे में आप लोगों को यहाँ पे ब्रीफली एक्सप्लेन कर पाऊँ। दोस्तों इस वाले में आप लोग एग्जाम्पल देखेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि 10 स्टूडेंट हैं जिन्होंने मैथ में स्कोर किया है, मैथमेटिक्स और साइंस में उन एग्जामिनेशन का 100 मार्क्स ईच, यानी कि 100 में से नंबर लिए गए हैं। Find out coefficient of correlation between these score with the help of rank difference method. याद रखिएगा क्वेश्चन में जब आपको बोलेगा रैंक डिफरेंस मेथड तब जाके आप लोग ये वाला फॉर्मूला पुट ऑन करेंगे जो आज मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। वीडियो के एंड में एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बताऊंगी दोस्तों जो आपके लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल करेगी, तो वीडियो को एंड में जरूर देखिएगा और स्किप आउट मत कीजिएगा। सवाल का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, या आप लोग अगर मेथड सीख जाएंगे तो इससे ज़्यादा आप लोगों को कोई भी ज़रूरत नहीं है कि आप लोग दो चार सवाल और सॉल्व करें, बस आपको मेथड सीखना है कि अगर ये क्वेश्चन आएगा तो आपको फार्मूला कौन सा यूज़ करना है और उसमें क्या-क्या तरीका आपको फॉलो करना है, राइट। तो यहाँ पे आप लोगों का स्टूडेंट बता दिया गया है कि ए बी सी डी, यहाँ पे ए से लेके जे तक के सारे आपके स्टूडेंट हैं और यहाँ पे बता दिया गया है कि उन्होंने आप लोगों का मैथ में कितना स्कोर किया है और आपका साइंस में कितना स्कोर किया है, राइट। तो चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को जो फर्स्ट नंबर पे कितने स्टूडेंट दिए गए हैं वो आप लोगों को यहाँ पे लाइन वाइज टेबल में बनाना है। तो सबसे पहले आप लोगों को टेबल बनानी है। आप लोग ये बोल सकते हैं कि आपका आंसर यहाँ से अब स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले आप लोग टेबल बना लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, एक सेकेंड थोड़ा सा राइट, चलिए उसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को वहाँ पे बताया गया था कि मैथ में कितना स्कोर किया है आप लोगों को टेन स्टूडेंट के अकॉर्डिंग में। तो सबसे पहले आप लोग टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट आप लोगों ने यहाँ देख लिया, पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप आपको जो टेबल में बनानी है वो आप लोगों का ये है कि मैथ में कितने स्टूडेंट ने स्कोर किया हुआ है वो यहाँ पे गिवन है, ये जबकि हमें क्वेश्चन में दिया गया था तो हमने टेबल में कर दी। उसके बाद साइंस में कितने बच्चों ने कितना स्कोर किया था वो भी हम लोगों ने यहाँ पे ब्रीफली बता दिया। अब होता है हमारा आंसर यहाँ पे स्टार्ट, जो काफ़ी हद तक आप लोगों को कंफ्यूजन थी कि किस तरीके से करना है। तो पहला स्टेप आप लोगों को क्या करना है दोस्तों कि मैथ में जो यानी आर वन आप लोग नाम दे सकते हैं, इसको क्या करना है आपको, ये आपका जो मैथ का स्कोर है आप इसको आर वन बोलिएगा और ये साइंस को आप लोग आर टू कहेंगे, राइट। तो इसमें आर वन कैसे निकालेंगे, आप लोगों को जो रैंक दी गई है यानी कि इसमें आपको बड़े से छोटा बताना है। जैसे हम लोग एग्जाम में भी देखते हैं या फिर नॉर्मली बोलते हैं, तो एग्जाम में अगर जिस बच्चे ने ज़्यादा स्कोर किया है तो वो फर्स्ट आता है। ऐसी तरीके से आपको रैंक वाइज में भी करना है। अगर हम लोग यहाँ पे एक्सप्लेन करके देखेंगे तो यहाँ पे नॉर्मली बताया भी गया है किस तरीके से आपको करना है। तो जैसे अगर आप लोग देखेंगे ध्यान से गौर करके तो आप लोगों की किस बातों का यहाँ पे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। जैसे इस मैथ में आप लोग देखेंगे तो 65 is the highest score, right. तो इसमें आर वन में यहाँ पे इसकी फर्स्ट रैंक होगी। उसके बाद आपकी जो सेकंड रैंक पे आता है वो आपका आता है 60, यानी कि जो सेकंड एफ नाम का जो स्टूडेंट है उसके मैथ में उन्होंने 100 में से 60 स्कोर किया, इसलिए वो दूसरी रैंक पे है। ऐसे ही आपको रैंक वाइज लगाना है। तीसरी रैंक पे आपका 55 आया है, फोर्थ रैंक पे आप लोगों का यहाँ पे आता है 52 और उसके बाद आता है फिफ्थ रैंक पे 50, राइट। और उसके बाद सिक्स्थ रैंक पे क्या आ जाता है आपका 47 और उसके बाद सेवन्थ रैंक पे बी ने स्कोर किया है आप लोगों का 35 और उसके बाद आप लोगों का एट पे 30 स्कोर किया है एच ने और उसके बाद नाइन्थ स्कोर पे आप लोगों को किसने किया है 28, यानी कि ई ने स्कोर किया है नाइन्थ नंबर पे और लास्ट में किया है आई ने, जो कि उसने किया है 100 में से 20 मार्क्स वो लेकर आया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें आपको याद रखना है कि जिस बच्चे के ज़्यादा स्कोर होंगे उसी को उसके रैंक के अकॉर्डिंग लगाना है। उसने ज़्यादा स्कोर किया है तो फर्स्ट रैंक, उसके बाद किसने किया है सेकंड थर्ड रैंक, जैसे आप लोग के एग्जाम में दिए जाते हैं, इस अकॉर्डिंग आपको रैंक वन यहाँ पे कर देना है, राइट। उसके बाद रैंक टू में भी आपका यही होगा कि साइंस में किसने सबसे ज़्यादा स्कोर किया है उसके अकॉर्डिंग आपको लगाना है। तो आप लोग देखेंगे कि सी ने साइंस में सबसे ज़्यादा स्कोर किया है इसलिए उसकी फर्स्ट रैंक होगी।
यानी आपको रैंक लगा देना है कि कौन से रैंक पे फर्स्ट कौन आया है। उसके बाद सेकंड देखेंगे तो इसमें आता है जी, जिसने 58 लेकर आया है साइंस में, ये आपकी सेकंड हो गई। थर्ड रैंक आप लोग यहाँ पे लगा लेंगे 56। उसके बाद आपका आता है फोर्थ रैंक। उसके बाद फोर्थ अगर आप लोग देखेंगे तो फोर्थ आप लोगों के डी ने किया है, जिसके आए हैं 55 और फिफ्थ रैंक आपकी आती है 53, राइट। उसके बाद सिक्स रैंक आप लोग देखेंगे तो 50 आ जाएगी, जो कि बी ने लाया है। और सेवन्थ आपकी आ जाती है 48, उसे दो नंबर कम लाने की वजह से उसकी रैंक थोड़ी नीचे हो गई तो वो सेवन्थ पे आ गया। एट्थ में आती है उसके 40, जो कि आपका एच लेकर आया है साइंस में 40 नंबर। तो उसके बाद नाइन्थ रैंक पे हम लोग लेकर आएंगे जिसके आया है 35 और लास्ट आपका जो आता है टेंथ नंबर, यानी कि टेंथ में अगर आप लोग देखेंगे तो 25 आएगा। यानी इस तरीके से आप लोग अपना रैंक डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पे इस बात का आप लोगों को अच्छे से ध्यान रखना है। उसके बाद आप लोगों का आर वन और are to अच्छे से समझ आ गया होगा कि रैंक के वाइज आप लोगों ने आर वन या are to रख दिया है। यहाँ पे स्कोर दिया गया है, नॉर्मली आपको आर वन are to भी दे देगा, तो भी आपको क्या करना है, छोटे से बड़ा अरेंज करना है। चलिए उसके बाद आप लोगों को फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या करना है, उसके बाद आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप लोगों को क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप थर्ड स्टेप आप लोग बोल सकते हैं। तो आपको आर वन में से are to घटाना है, जिससे आप लोगों का डी निकलेगा। याद रखिएगा आर वन में से are to को माइनस करना है, चाहे छोटी बड़ी डिजिट कुछ नहीं है। आप लोग देखेंगे आर, आर वन के पास है फाइव, are to है हमारा सेवन, तो फाइव में से सेवन करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस टू, क्योंकि यहाँ पे सेवन बड़ा है इसलिए आप लोगों का माइनस टू आ जाएगा। फाइव में से सेवन करने से टू, उसके बाद सेवन में से सिक्स को घटाएंगे तो हमारा आएगा वन, तीन में से एक को घटाने से आप लोगों का यहाँ पे आ जाता है टू, और उसके बाद सिक्स में से फोर आ जाएगा टू, नाइन में से आप लोग नाइन को माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, टू में से फाइव को माइनस करने से आपका माइनस थ्री आ रहा है, फोर में से टू करने से आप लोगों का टू आएगा, एट में से एट को जीरो करने से आप लोगों का क्या आएगा, यहाँ पे आएगा जीरो, और उसके बाद टेन में से आप लोग टेन को माइनस करेंगे तो भी जीरो आएगा, वन में से थ्री को माइनस करेंगे तो आपका क्या आएगा, माइनस का टू। तो इस तरीके से आपको आर वन और are to को माइनस कर देना है, इनका डिफरेंस आप लोगों का डी कहलाएगा, याद रखिएगा। और आपस में उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप जो आपको निकालना है वो निकालना है आपको डी का स्क्वायर। डी स्क्वायर कैसे निकालना है कि जो आपने आर वन और are to को डिफरेंस किया था उससे आपका जो डी निकला था उसका आपको स्क्वायर करना है। यानी कि आप लोगों का यहाँ पे फोर आया है, फोर कैसे आया है कि जो आपका माइनस टू का स्क्वायर आएगा वो आपका क्या होगा, यहाँ पे स्क्वायर निकल जाएगा तो उसका फोर है। इसी तरीके से आप लोग टू का स्क्वायर करें, सॉरी वन का स्क्वायर करेंगे तो वन आएगा, टू का स्क्वायर करने से फोर, टू का स्क्वायर करेंगे तो फिर से फोर, और जीरो का स्क्वायर जीरो ही होगा। माइनस थ्री का स्क्वायर करने से आपका आ जाएगा नाइन, राइट। स्क्वायर करने पे माइनस कट जाता है, ये बात आप लोग जानते होंगे। टू का स्क्वायर का आपका आएगा फोर, जीरो का जीरो हो गया, और लास्ट में आपका टू का स्क्वायर होता है फोर। तो इस तरीके से आपका डी का स्क्वायर यानी कि रैंक ऑफ डिफरेंस निकल जाएगा, आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो प्रोसीजर है वो आप लोगों का ये है कि आप लोग यहाँ पे टोटल कर लेंगे कि कितने स्टूडेंट है तो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट आप लोगों को पता चल गया टेन है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का जो आप लोगों ने डिफरेंस किया था, उनका आप लोग सिग्मा डी निकालेंगे तो यहाँ पे ज़ीरो कैसे आया? दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, इन लोगों का आपस में डिफरेंस यानी कि प्लस माइनस करके आंसर देखना है। तो इस तरीके से आप लोगों का आंसर यहाँ पे ज़ीरो आएगा, यानी टू में से अगर आप वन घटाएँगे तो माइनस वन आएगा, राइट। इन लोगों को आपस में प्लस माइनस करके आप लोग आंसर देखेंगे तो सिग्मा कितना आ जाएगा आपका, ज़ीरो ही आएगा। आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि आपको माइनस टू में से वन को आपको माइनस करना है, तो आपका आ जाएगा यहाँ पे माइनस का वन, और माइनस वन में से आप लोग यहाँ पे प्लस टू ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे वन आ जाएगा। और वन में आपको क्या करना है, टू ऐड करेंगे। इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है, प्लस माइनस जिसका जो साइन है उसमें आपको सॉल्यूशन निकालना है दोस्तों। तो प्लस वन में आपका आ जाएगा यहाँ पे थ्री, और थ्री में से माइनस थ्री आ जाएगा तो जीरो हो जाएगा। उसके बाद जीरो में आप टू प्लस करेंगे फिर से टू आएगा, और टू में से आप माइनस टू कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा आप लोगों का यहाँ पे सिग्मा डी का आपका आ जाएगा जीरो, राइट। तो इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे इसका निकल जाएगा आंसर। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट डी का स्क्वायर का आपको करना है, यहाँ पे जिसका इसका दिया गया इसका आपको टोटल कर लेंगे तो इसका टोटल आपका आया है थर्टी, यानी फोर में वन प्लस किया, वन में फोर, फोर में फोर, उसके बाद फोर में आप लोगों का यहाँ पे ये नाइन लिखा है, और उसके बाद आपका आता है यहाँ पे फोर, और लास्ट में आप लोग इनको प्लस करेंगे तो सिग्मा डी स्क्वायर हमारा कितना आ रहा है थर्टी। तो आपको याद रखना है कि एन हमारा टेन आया था और सिग्मा डी स्क्वायर हमारा आया था थर्टी। अब आता है आपका फॉर्मूला। नेक्स्ट स्टेप आप लोगों ने निकाल लिया। अब आपका फॉर्मूला यहाँ पे इस तरीके से आपको लिखना है। फॉर्मूले में यहाँ पे वन आ गया, वन में यहाँ पे माइनस करना है, माइनस आएगा, सिक्स लिख लिया। सिग्मा डी स्क्वायर जैसे कि हमने थर्टी निकाला था तो सिक्स में आपको थर्टी इंटू कर देना है। एन हमारा टेन था, राइट। आप लोगों को पीछे आपने देखा होगा कि सिग्मा जो डी स्क्वायर था वो हमारा थर्टी आया था और जो एन आया था वो हमारा कितना आया था टेन। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे पुट कर लेंगे और आपने यहाँ पे पुट करने के बाद वन माइनस सिक्स को थर्टी से इंटू करेंगे तो वन एट्टी आएगा और उसके बाद टेन का टेन, टेन का स्क्वायर आपका हंड्रेड होता है माइनस वन, तो आपका क्या पे होगा यहाँ पे वन एट्टी आ गया, राइट, वन एट्टी हो गया आपका। और उसके बाद टेन आएगा और उसके बाद हंड्रेड में से वन माइनस करने पे यहाँ पे आपका आ जाता है नाइन्टी नाइन। और उसके बाद आपको इस तरीके से सवाल को सॉल्व करना है कि यहाँ पे वन माइनस वन एट्टी अपॉन में नाइन हंड्रेड नाइन्टी हो गया और इसको सॉल्व करेंगे आप लोग एलसीएम लेकर जिस तरीके से आपको करना है और लास्ट में आपको हो जाएगा one minus zero point eighteen, या फिर आप लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि वन माइनस पॉइंट एटीन। तो इसका करने से आपका आंसर क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट एटी टू, राइट। इस तरीके से आप लोगों को स्पीयरमैन का डिफरेंस मेथड निकालना है। तो आप लोग अगर इस सवाल में गौर करेंगे दोस्तों तो कोफिशिएंट अगर कोरिलेशन आ जाएगा तो इसमें रिप्रेजेंट क्या कर रहा है आपका जो ये पॉइंट एटी टू है वो आपका हायर स्कोर है किसका, मैथमेटिक्स और साइंस का।
तो वो आप लोगों का एक सवाल हो गया। नेक्स्ट मैं आप लोगों के लिए एक और एग्जांपल लेकर आई हूँ इसी तरीके से कि किस तरीके से आप लोग सॉल्व करेंगे जब आप लोगों के में डायरेक्ट रैंक दिया गया होगा, यानी वन टू एट या वन टू टेन तक कोई भी काउंटिंग दी होगी, तब आप किस तरीके से सॉल्व करेंगे। एक मेथड तो आप लोगों का डिफरेंस मेथड वो हो गया। दूसरा आप लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे कि अगर ये आप लोगों के बुक का एग्जाम्पल मैं आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन कर रही हूँ कि यहाँ पे आपको डिबेट कॉम्पिटिशन में आठ यहाँ पे लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, यहाँ पे दो जज अवार्ड करेंगे, राइट। तो उसमें रैंक दी गई है अलग-अलग, दोनों जज के अलग-अलग अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे कितने पार्टिसिपेंट है, ए से लेके एच तक के आपके पार्टिसिपेंट हो गए। रैंक दिया गया है, एक जज के अकॉर्डिंग इन्होंने ये रैंक दिया और सेकंड जज के अकॉर्डिंग ये रैंक दिया। अब आपको सवाल निकालना है दोस्तों, आप लोग याद रखिएगा यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को टेबल बनानी है जिसमें आपके कॉम्पिटिटर यहाँ पे बताए गए हैं। तो कॉम्पिटिटर टोटल आप लोगों के यहाँ पे एट हैं। उसके बाद आप लोगों के यहाँ रैंक बताना है कि आर वन आखिर जज जो आपका पहले जज था उन्होंने कितना रैंक दिया है वो यहाँ पे आ गया, और सेकंड जज ने आपका क्या दिया है। याद रखिएगा इस वाले क्वेश्चन में रैंक पहले ही दे रखी है, आप लोगों को इसे सीरियल वाइज लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिसमें रैंक आपको ऑलरेडी प्रोवाइड की होगी उसमें आप लोग उन्हें रैंक प्रोवाइड नहीं करेंगे, राइट। तो ये आपका यानी आपको बता दिया गया है कि जो ए था, ए को जज वन ने उन्होंने उसे पहली रैंक पे दिया है और सेकंड वाले उसने उसको सेकंड रैंक दिया है। ऐसे ही बी जो आपका कॉम्पिटिटर था उसको फर्स्ट जज ने कितना दिया था, यानी कि पहले जज ने उन्हें फिफ्थ रैंक पे रखा और, और दूसरे जज ने उन्हें फोर्थ रैंक पे रखा। इसी तरीके से बाकी का आप लोगों का यहाँ पर रैंक दे रखी है। तो इसमें आप लोगों को रैंक नहीं करना है, आप लोगों को डायरेक्ट मेथड रखना है, यानी कि रैंक का डिफरेंस निकालना है R one minus R two जैसे आप करते हैं। तो आपको क्या करना है, वन में से टू को माइनस करेंगे तो यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा, राइट। उसके बाद सिक्स में से आपको फोर माइनस करना है तो आप लोगों का वन आ जाएगा। सिक्स में से सिक्स को करेंगे तो जीरो आ जाएगा, और उसके बाद सेवन में से एट करने से माइनस वन, थ्री में से माइनस फाइव करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, और टू में से थ्री माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का वन, क्योंकि यहाँ पे थ्री बड़ा है इसलिए माइनस वन आएगा। फोर में से वन करने से थ्री आएगा, और एट में से सेवन माइनस करने के आपका वन आ जाएगा। इस तरीके से आप लोगों का क्या निकल जाएगा, डी निकल जाएगा। फिर जैसे मैंने आप लोगों को लास्ट वाले मेथड में बताया था कि आप लोगों को क्या करना है, इसका डी यानी कि सिग्मा डी निकालना है, तो इन लोगों का आपस में जो प्लस माइनस है वैसे करना है, यानी माइनस वन में अगर मैं प्लस वन करूँगी तो आपका जीरो आएगा, और जीरो में अगर आप माइनस वन करेंगे तो आपका माइनस वन आएगा, और माइनस वन में आप लोग माइनस टू ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है दोस्तों, तो इससे आ जाएगा आपका माइनस का थ्री। और इस तरीके से आपका यहाँ पे माइनस थ्री में से आप माइनस वन करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, माइनस का फोर, और लास्ट में आपको थ्री और फोर लिखा है तो माइनस का फोर और प्लस का फोर आपका क्या है, जीरो। मोस्टली आप लोगों का सिग्मा डी जीरो ही निकलेगा, ऐसा हो सकता है, अदरवाइज आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। इस तरीके से आपका सिग्मा डी यहाँ पे जीरो आ गया, और स्क्वायर ऑफ रैंक डिफरेंस निकालना है, यानी कि जो आपका डी आया है उसका आपका स्क्वायर करना है, यानी वन का स्क्वायर वन आ गया, वन आपका स्क्वायर वन ही आएगा। उसके बाद जीरो का जीरो हो गया, माइनस वन का होल स्क्वायर अगर आप लोग करेंगे तो स्क्वायर में माइनस आप लोगों का रिमूव हो जाता है, इसलिए आंसर वन आएगा। टू का आप लोगों का फोर, वन और नाइन और इलेवन, और इस तरीके से आप लोगों को सवाल करना है। और सिग्मा डी स्क्वायर अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को मैंने बताया था कि सिग्मा डी स्क्वायर में आप लोगों को क्या करना है कि इसका आपस में आप लोगों को टोटल करेंगे तो सिग्मा डी स्क्वायर निकल जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे 18 आ रहा है। अब आप लोगों को यहाँ पे जो फॉर्मूला बताया गया था उस तरीके से आप लोगों को फॉर्मूला पुट करना है और यहाँ पे सिक्स है, सिग्मा डी स्क्वायर आपका 18 दिया हुआ है, एन आपका यहाँ पे टोटल एट था तो हमने एन की जगह एट कर दिया, एट का स्क्वायर होगा क्योंकि एन का स्क्वायर हो गया माइनस वन। तो इस तरीके से सिक्स को एटीन से इंटू करने से वन ज़ीरो एट आ रहा है, एट का एट, एट का स्क्वायर आपका सिक्सटी फोर होता है और आपको वन माइनस करना है। तो यहाँ पे आप लोगों को जो सवाल निकलेगा वो उस तरीके से सॉल्व करने के बाद आपका आ रहा है पॉइंट सेवेंटी नाइन। याद रखिएगा पॉइंट का बहुत बड़ा रोल होता है, तो इजीली से आप लोग काम होके एकदम शांति से सवाल निकालिएगा। डेढ़ घंटे में आपके पास चॉइस भी होगी, कोई डाउट नहीं है, बट अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोग न्यूमेरिकल्स ऑन टाइम कर सकते हैं तभी आप लोग उसको सेलेक्ट कीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोगों का क्या आता है यहाँ पे एनालाइज हो गया कि दोनों जज का यहाँ पे पॉजिटिव कॉरिलेशन है, इससे मतलब नहीं है आप लोगों को सिर्फ आंसर तक ही मेन इंपॉर्टेंट था। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोगों का क्या होता है यहाँ पे ये दो मेथड मैंने बता दिया कि रैंक डिफरेंस मेथड आएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि इसमें स्पीयरमैन के इसमें क्वेश्चन में बच्चों को काफ़ी हद तक डाउट है कि Spearman rank difference method मैंने बताया है, एक दूसरा मेथड आपका आता है स्पीयरमैन कोरिलेशन रैंक मेथड। अगर वो वाले मेथड का आप लोग को सम चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताइए, तो मैं ऑन टाइम आप लोगों के लिए वो वीडियो लेके आ जाऊंगी, अदरवाइज आप लोग कर सकते हैं। याद रखिएगा दोस्तों ये जो वीडियो थी ये आपकी स्पीयरमैन की डिफरेंस मेथड थी, कोरिलेशन का कोई मतलब नहीं है। कोरिलेशन का आपका अलग तरीके का फॉर्मूला और अलग तरीके का सॉल्यूशन है। काफ़ी बच्चों का इसमें कंफ्यूजन थी, इसलिए यही मोस्ट इंपॉर्टेंट बात थी जो मुझे आप लोगों को बतानी थी कि स्पीयरमैन के रैंक डिफरेंस मेथड अलग है और स्पीयरमैन का कोरिलेशन आप लोगों का अलग है, दोनों में फॉर्मूला अलग है और दोनों का सवाल को सम्स को सॉल्व करने का भी तरीका अलग है। इसलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आई थी कि काफ़ी हद तक ईजी मेथड आप लोग समझ लें कि आखिरकार स्पीयरमैन का रैंक डिफरेंस मेथड आएगा तो आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे। तो आज की वीडियो बस इतनी है। pdf आप लोगों को Telegram channel पे मिल जाएगी, Telegram channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बाकी मैंने assessment for learning की आपकी मैराथन क्लास निकाली है, अगर अब तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो चेकआउट कर लीजिएगा। Assessment for learning का मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने एक सिंगल वीडियो न्यूमेरिकल पार्ट पे निकाली हुई है दोस्तों, तो आप लोग उसे एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, उसमें सारे आपके जितने भी न्यूमेरिकल हैं उसका आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो आज की वीडियो बस इतनी है, नेक्स्ट वीडियो पे जल्द से जल्द मिलती हूँ। Thank you for watching.